चाह नहीं है एक अलग नाम की, इसी को महान बनाऊंगी। मैं नारी हूँ इस युग की, नारी की ही अलग पहचान बनाऊंगी। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम जिंदादिल जिंदगी विद ज्योति में। मैं हूं आपके साथ ज्योति कार्की। अ, हम हर हफ्ते आपको कल मिलवाते हैं कुछ ऐसी शख्सियत से जो कि अपने काम से लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं। तो आज हम जानेंगे एक साधारण सी लड़की की कहानी जिन्होंने अपने काम को सबसे पहले रखा और अपने जो क्रिएशन है उसको ना ही एक नाम दिया, ब्रांड दिया, बल्कि इस वक्त वो नोएडा में अपनी एक कंपनी भी चला रही हैं। अपने जो जुनून है उनको अपना व्यवसाय बनाया और उनके जो भी क्रिएशन है वो बॉलीवुड से लेकर बड़े-बड़े जो स्टार हैं उनको पसंद करते हैं। उनके जो भी बनाती हैं, कपड़े बनाती हैं, डिज़ाइन करती हैं, वो फिल्मी पर्दे से लेकर रेड कार्पेट तक छाए रहते हैं। तो आइए हम जानते हैं पल्लवी जी की कहानी उन्हीं की ज़ुबानी। अ, सबसे पहले मैम स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में। और जैसे कि आपके बारे में जितना हमने जाना पहचाना, उस सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी कि आपके काम की तो बहुत तारीफ़ होती है, पर आप पल्लवी मोहन जो है वो क्या है, कहाँ से है और इसकी शुरुआत कैसे हुई, आप बताइए।
सो पल्लवी मोहन तो बड़ी सिंपल सी कॉम्प्लिकेटेड है लड़की। आ, मैं बहुत स्ट्रॉन्ग हेडेड हूँ, छोटे शहर से आई हूँ, गुवाहाटी में मेरे पेरेंट्स हैं, मैं असम की लड़की हूँ। बोर्डिंग स्कूल में पढ़ी लिखी, फिर लंदन गई थी टेक्सटाइल पढ़ने के लिए। तो छोटा शहर बड़ा शहर, एक्सपोजर काफ़ी अच्छा मिला बचपन में। बोर्डिंग स्कूल ने बहुत चीज़ें सिखाई। सो दिल्ली गर्ल नहीं हूँ, छोटे टाउन की लड़की हूँ। बहुत शौक होते हैं लोग कि गुवाहाटी की लड़की है, अच्छा गुवाहाटी में ऐसे होते थे बच्चे, ऐसे बिल्कुल होते थे, वो परवरिश पे डिपेंड करता है। तो मेरे पेरेंट्स ने कहीं कमी नहीं रखी मेरी परवरिश में। So that's where I am from, small town girl.
अ, जैसे आप यहाँ पे नोएडा में अपना जो भी ब्रांड है उसके कंपनी चला रही है, ब्रांड तो चलाना एक अलग बात होती है। तो, अ, जैसे आपने बताया कि आप छोटे शहर से हैं, तो यहाँ पर किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ा और एक बात और कि एडवांटेज जो आपको मिले वो कैसे मिले यहाँ पर? ये।
Thank you, thank you so much. हमारी ये डिस्कशन हुई थी कि सारे डिसएडवांटेजेस नहीं एडवांटेजेस भी होते हैं। सो, लड़की होने का एडवांटेज है और थोड़े डिसएडवांटेजेस भी हैं, लेकिन आई uh, थिंक जैसे हमने डिस्कस किया था पहले, uh, कोई भी बिजनेस करो एज अ वुमेन आपको कभी वो ऑप्शन नहीं होता कि आप घर ना देखो। आपके पास कभी ये ऑप्शन नहीं होता कि आप अपने सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरे ना करो, जहाँ की मेन को वो लीवे होता है, वो नहीं करते जनरली। हमारे जो इंडियन सोसाइटी है, आ, वो उनका काम होता है ऑफिस घर, घर ऑफिस, और जो भी हम हम औरतें मल्टीटास्किंग होती है ना, तो चैलेंजेस ये होते हैं कि वो टाइम उतना ही होता। बिजनेस में involvement equally as as my husband, but additional responsibility of family, children, animals, household, staff. So हम लड़कियां बड़ी स्ट्रांग होती है, हम कर सकती हैं। But again as a women we are not physically as strong, थक जाती हैं, लेकिन मेंटली बड़ी स्ट्रांग होती हैं। और चैलेंजेस ये कि मैं छोटी सी थी, 23 ईयर ओल्ड, मुझे कोई सीरियसली नहीं लेता था। हाँ, बच्ची है, लड़की है। सो दैट चैलेंज एग्जिस्ट्स। आपको ये ना सोचे कोई कि अच्छा वो तो पैशन के लिए काम कर रही है, उसका हस्बैंड है, वो सब कुछ देख रहा है। तो वो, वो दिमाग की जो सोच है ना, उसको बदलना बहुत चैलेंजिंग। आज भी ये होता है, मैम को कम सीरियसली लिया जाता है, सर को ज़्यादा सीरियसली लिया जाता है। तो ये तो सोसाइटी का नॉर्म है, ये एक चैलेंज होती है। आप कहीं भी जाओ, जैसे you are a woman, they take you lightly, but हम लाइटली लेने लायक लोग नहीं हैं, हम बड़ी स्ट्रांग हैं, है ना।
बिल्कुल। अ, जैसे आपने बताया ना कि वुमेन को बहुत लाइटली लिया जाता है, आदमियों को बहुत बिजनेस के दौरान, तो अभी आप अपनी कंपनी में फाउंडर समझ लीजिए, आप फाउंडर हैं इसकी, तो आपको, अ, जब आप किसी को डांटती हैं या कुछ होता है तो आप एक महिला होने के नाते, मतलब जो मन में एक होता है ना कि मतलब इमोशन ज़्यादा होते हैं हमारे अंदर, तो क्या वो आप, अ, वो जो जाहिर करती हैं उस टाइम पर?
बिजनेस में। हम्म। आ, मैं बड़ी इमोशनल हूँ, ठीक है। मेरा पारा इधर उधर ऊपर नीचे एक सेकंड में चेंज हो सकता है। बहुत तकलीफ होती है अगर किसी को बोला जाता है कुछ कि अगर कोई प्रोफेशनल हो जाए ना, लोग अपना काम सीरियसली कर ले, तरीके से कर ले, जिस काम के लिए आपको रखा गया है वो कर ले, क्योंकि आप कितना ही समझा सकते हो, आप कितना बता सकते हो, फिर जब वो फ्रस्ट्रेशन अंदर भर जाता है ना और फिर वो चीख निकलती है अंदर से, तो आई थिंक वो खुद का फ्रस्ट्रेशन और वो उससे बहुत तकलीफ होती है, बहुत तकलीफ होती है किसी को डांटना, किसी को कुछ बोलना। आई विश कि सब अपना काम करें, जो चीज़ यू नो आठ घंटे काफ़ी होते दिन के लिए। हाँ, बस सब प्रोफेशनल बन जाए, मैन एंड वुमेन, तो बहुत मज़ा आ जाएगा। या
जैसे आपकी कंपनी यहाँ पर है तो उसमें 7000 से ज़्यादा लोग काम करते हैं आपने जैसे बताया, तो आप उसको हैंडल कैसे करती हैं, मतलब जो मोटिवेशन है आपको कैसे मिलता है उन लोगों को?
आप देखो, मैं कोई चेंज हो लाइफ में किसी के, उसके लिए पैदा हुई थी, ऐसे तो नहीं मरने वाली, है ना। तो सात हज़ार लोगों की सैलरी जब देते हैं ना, इसके मतलब आप सात हज़ार परिवार को देख रहे हो, ठीक है। वो एक बहुत बड़ी मोटिवेशन होती है। You are responsible for families, not just for yourself.
आ, ये ये अच्छा कर्मा है। और ये सात हज़ार लोग डायरेक्टली इनडायरेक्टली चालीस पचास हज़ार फैमिलीज हमारी इंडस्ट्री से कनेक्टेड है। तो आप जितना अपना काम बढ़ाओगे उतना लोगों की सैलरीज बेटर होंगी, उतने लोगों को आप जॉब पे रख सकोगे, उतनी जिंदगियाँ बदलोगे, उसमें बड़ा मज़ा आता है, बड़ा मज़ा आता है। <laughs>
जैसे आपने बताया ये आप फैमिलीज़ के बारे में आपने बताया, तो इसके अलावा आप अ, मैंने सुना है आप डॉग हैं आपके पास, आप वृद्धाश्रम भी चलाती हैं, उसके बारे में एक बार दर्शकों
सो वृद्ध आश्रम का नाम पंचवटी है, वो मेरी mother in law Mrs Neelam Mohan ने शुरू किया। हम ट्रस्टीज हैं उसमें और it's a C S R project, it's a trust, non profitable organisation है, जहाँ पर एज केयर है, शॉर्ट स्टे असिस्टेड लिविंग है। So as a family we run that. We all have to do something ना फॉर द सोसाइटी. उसके अलावा मेरा तो पैशन एनिमल्स है। uh, अभी फिलहाल तीन स्ट्रे इंडी स्ट्रे डॉग्स को अडॉप्ट किया हुआ है। ऑर्फनेज फॉर एनिमल्स खोलूँगी मैं अगले पाँच साल के अंदर अंदर। बहुत सारी चीज़ें करने के लिए ज़िंदगी में। सब्सिडाइज्ड फूडिंग यहाँ पर है और खाना जो कि खाना हम भी खा सकते हैं वही खाना लेबर खाती है। छोटी छोटी चीज़ें, आपका जो वर्क एनवायरनमेंट है, आप जहाँ बैठाते हैं लोगों को वहाँ गर्मी ज़्यादा ना हो, पीने का पानी साफ हो, खाने के लिए जगह हो, basic respect for people, for your karigars, for your tailors, for people who work, उनकी जो बेसिक एक एनवायरनमेंट अच्छी मिल, मिल दे सके ना, वो हम कोशिश करते हैं हम दें। E S I P F देते हैं पूरा, जो भी चीज़ हम कर सकते हैं करने की कोशिश करते हैं ज़रूर।
थैंक यू. जैसे आपने बताया पर्सनल बात हो गई तो आपकी, ठीक है, प्रोफेशनल में अगर जाएँगे डिज़ाइनिंग के जो आपके जो आउटफिट्स हैं उसमें एक महिलाओं को लेकर ना एक वो है कि जैसे अगर आप कोई आउटफिट बना रहे हैं तो लड़की को पतले दिखने के लिए या ये सब चीज़ें जो होते हैं जो डार्क साइड ऑफ मतलब डिज़ाइनिंग का होता है, तो क्या लगता है आपको ऐसा होता है कि मतलब जैसे देखते हैं कि सुंदर लगनी चाहिए लड़की?
अरे मैं आप अरे मैंने आपको अभी क्या बोला, कैमरा का एंगल ऐसे रखना जैसे कि मैं पतली लगूं, ये तो हम सब चाहती हैं, इसमें कुछ नहीं। और हमें ना, हम भूल जाती है कि हम जैसी हैं ना बहुत अच्छी हैं। तो ऑफ कोर्स आप जो भी आपके पास आता है वो आपके पास ये सोच के आता है कि मेरा ड्रीम आउटफिट मिले, मुझे तारीफें मिले। At the end of the day जब आप बाहर रेडी होके जाते हो तो ये सोचते हो ना, तारीफ, अच्छा so many people complimented me today, बस ये चाहिए होता है हम सबको। सो, uh, वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और कोई पतला लंबा छोटा मोटा ये वो ये सब कहानियाँ, हम सब बहुत सुंदर है।
है ना?
As a women.
As women we very strong and beautiful.
आ, आ, ये तो हो गई थोड़ी और मतलब वैसी बात। तो आप पर्सनल मैं आपको बात करूँ प्रोफेशनल के बारे में बात करूँ तो जैसे आप काम कर रही हैं आपके अंडर जो आपके अंदर कभी ये आता है कि नहीं यार आ, मतलब लड़कियों के लिए ये नहीं हो रहा या अगर आप जैसे आपका ग्राहक है आपको कोई चीज़ देता है बनाने के लिए तो क्या वो सोचता है कि यार ये लड़की अच्छा बनाएगी या लड़का अच्छा, अच्छा बनाएगा तो ये आपको कोई वो रिस्पॉन्स मिलता है?
ये ऐसा कुछ नहीं है कि आ, मैं लड़की हूँ तो उनको लगे कि मैं ज़्यादा बेटर बनाऊंगी या नहीं। बहुत सारे मेन डिज़ाइनर है जो कि वुमेन्स वेयर बनाते हैं और बहुत अच्छे बनाते हैं। सव्यसाची है, रोहित बाल है, वो सब मैन है, है ना? तरुण तिल्हानी, जे जे गौरव गुप्ता, सारे मैन है और बहुत सुंदर कपड़े बनाते हैं। ये नहीं है, आई थिंक ये आपका काम बोलता है, वो लड़की हो या लड़का हो, और लोग आपके पास आपके काम के लिए आते हैं। हम्म, है ना?
हाँ बिल्कुल। जैसे हम सर्च करते हैं सो गूगल पे पल्लवी मोहन तो आता है बहुत अच्छी प्रोफाइल उसमें लिखा है नॉट सो सीरियस।
<laughs>
ये क्या है मतलब आपका ब्रांड का नाम है नॉट सो सीरियस मतलब कब दिमाग में आया आपको और ऐसा क्यों रखा आपने?
ऐसा क्यों रखा? आ, ये मेरे, मेरे ब्रांड को अब लगभग सोलह साल होने को आए हैं और जब मैं एक्सपोर्ट हाउस में दो बिजनेसेस चलाती हूँ, एक अपने हस्बैंड के साथ एक्सपोर्ट हाउस और नॉट सो सीरियस मेरा खुद का अलग बिजनेस है जो मैं अकेले चलाती हूँ। I been working for twenty two years now, आधी ज़िंदगी। हाँ, सो, जब मैं मैं डिज़ाइन करना शुरू करा था मैंने, तो इंटरनेशनल बायर्स मेरे डिज़ाइंस को एज इज़ लेकर अपना लेबल लगाकर सेल करते थे। मुझे किसी दोस्त ने बोला था कि तुम्हें अपना लेबल शुरू करना चाहिए, तो मैं खूब ज़ोर से हंसी थी। बोली मेरा खुद का लेबल, दिमाग खराब हो गया आपका, ये मैं बिल्कुल सीरियस नहीं हो पाऊंगी इस चीज़ के लिए। Not so serious is your label's name. वैसे नॉट सो सीरियस हुआ, serious quality, serious workmanship, serious responsibility और fun garment, not so serious, कि जिंदगी को खुल के जियो। This is exactly who you are, your personality is this Pallavi, और यही आपका लेबल का नाम। पल्लवी मोहन तो मैंने बाद में ऐड किया था, पहले सिर्फ नॉट सो सीरियस था। जब मुझे लगा कि मैं ठीक ठाक काम कर रही हूँ तब अपना नाम डाला था, उसके पहले अपने नाम को खराब हो ना जाए ना, इसलिए नाम नहीं डाला था मैंने।
Not so serious गलती होगी तो not so serious.
not so serious किया था बस, not so serious, उसमें पल्लवी मोहन नहीं, बट अब पल्लवी मोहन हर जगह डाल डालने की हिम्मत आ गई।
हिम्मत नहीं, आपके अच्छे खासे फॉलोअर्स भी हैं इंस्टा पे, अगर देखो व्यूज़ आपके आते हैं, अच्छे अच्छे जो एक्टर और एक्ट्रेसेस हैं जो इन्फ्लुएंसर आपके ड्रेसेस पहन रहे हैं और दिखा रहे हैं। तो अ, ये एक सवाल हो गया और एक आखिरी सवाल मैं आप, आपको पूछना चाहती हूँ आपको एज अ गर्ल, जैसे मैं हूँ, मुझे ड्रेसिंग सेंस का नहीं पता है, अगर कोई आपका हमारी वीडियो देखेगा तो उसको पता होगा कि एक fashion designer है जो बात कर रही है, तो आप जो यंगस्टर्स हैं उनको क्या एक ऐसा मतलब एडवाइस देना चाहती हैं कि वो थोड़ा सा मतलब अच्छी दिखे या कुछ एक एडवाइस।
आपको पता होता है आपको क्या सूट करता है। आप किसी और की तरह बनने की कोशिश ना करें, क्योंकि आप, हम, हमारा, हम जहाँ उठते बैठते हैं सब कुछ सबका फ़र्क होता है। हर चीज़ जो इंस्टाग्राम पे दिखती है, सोशल मीडिया में ना दिखती है, या मूवीज़ में दिखती है, उसमें ना बहुत सारा टचअप होता है, फिल्टर्स लगे होते हैं, एंगल्स होते हैं, वो ज़िंदगी नहीं होती। आप प्लेन सलवार सूट पहनो, वाइट शर्ट डेनिम पहनो, जो भी पहनो वो पहनो जिससे आपको खुद को कॉन्फिडेंट फील करे। अब जैसी मैं कपड़े पहनती हूँ वो ज़रूरी नहीं है कि वो आपकी पर्सनालिटी के लिए हो। हम सब अलग हैं और अपनी यूनिकनेस बनाए रखो, एक्सपेरिमेंट करो। आ, हमेशा इन्फ्लुएंसर से इन्फ्लुएंस होने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद को इन्फ्लुएंस करो। आप बहुत सुंदर हो।
अ, <laughs> ये तो आपकी बात हो गई, आप इतनी पॉजिटिव हैं। तो ये ये जो पॉजिटिविटी जो लेकर आई हैं आप, हम अभी आए थे तो हम बहुत सारे आपके साथ काम करने वालों से मिले, तो वो इतने खुश थे, स्माइल थी उनके फेस में, कैसे आप ये जनरेट करती हैं? मतलब इस वक्त इतना, मतलब आप भी जैसे आप बता रही इतना काम करती हैं, आपके पास टाइम नहीं होता, तो ये कैसे मतलब आप करती हैं, एक बार बताइए? क्योंकि हमारा शो जो है वो जिंदा दिल है, जिसके ज़िंदगी जो जिंदा दिली जो है उनके ज़िंदगी में है, तो एक जो मैसेज आप देना चाहेंगे?
टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है एक तो। हम्म, मैं सुबह साढ़े चार पाँच बजे उठती हूँ। बहुत होता है, बहुत बारी होता है कि मैं फैक्ट्री सुबह आठ बजे ही पहुँच जाती हूँ। मेरा दिन सोलह घंटा से बीस घंटा होता है। I try and lead by example. अगर मैं काम कर सकती हूँ तो मेरे बच्चे ज़रूर काम कर सकते हैं। एनवायरनमेंट अप्स एंड डाउन्स होते हैं, जैसे घर पे होता है खुश एनवायरनमेंट, दुखी एनवायरनमेंट, डरावना एनवायरनमेंट, जॉयफुल एनवायरनमेंट। अच्छे छोटे बच्चे, they all youngsters here. I try I try and motivate them, प्यार से भी और गुस्से से भी, बट अच्छे हैं बच्चे। uh, मुझे बस एक चीज़ इन सबको पता है, मुझे झूठ से बहुत नफरत है, बाकी सब कुछ चलता है। वो जब तक नहीं बोले यहाँ का एनवायरनमेंट सब ठीक है। और जिंदा दिल रहना है, खुश रहना है, और वक्त हम आधी से ज़्यादा ज़िंदगी अपना ऑफिस में बिताते हैं। सारे लोग, आप भी काम पे बिता रहे हो, आप भी काम पे बिता रहे हो, घर कितना रहते हैं, तो ऑफिस एनवायरनमेंट अच्छा होना बहुत ज़रूरी है सबके लिए, जो भी जहाँ पर भी जो भी काम कर रहा है, it is very very important. Three fourth of your life is at work. घर है ये।
तो आपको पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है।
पॉजिटिव और इंसान है, नेगेटिव मोड भी आता है, बट जब बैठकर सोचो तो ज़्यादा अच्छाइयाँ हैं बुराइयों से।
पॉजिटिविटी बहुत अच्छी है, जैसे आपने बत...
जैसे आपकी भी है।
<laughs> थैंक यू। ये आपकी आ, मतलब कहेंगे कि आपकी, आप ऐसे सोचती हैं तो आपको लगता है सामने वाला बंदा भी सही है ना? मुझे ऐसा
सही है बिल्कुल, सामने वाला बंदा मेरे।
नहीं होगा तो बना दूंगी,
नहीं होता मुंह फटू मैं बोल देती हूँ, मेरे में फिल्टर नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मैं झूठ नहीं बोल सकती, मैं जो हूँ वो हूँ, अच्छी बुरी जैसी हूँ ऐसी ही हूँ और ऐसे ही रहना चाहती हूँ।
फिल्टर की ज़रूरत भी नहीं है।
ज़रूरत नहीं है ना किसी को, मतलब डिप्लोमेटिक होना ज़रूरी है। हाँ रिमेंबर दिस, हाँ मेरे जैसा होना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, डिप्लोमेटिक होना ज़रूरी है, बट uh, झूठ बोलना ज़रूरी नहीं है।
Thank you, thank you so much.
सोच रही है कुछ, सोच रही है?
नहीं थैंक यू, मतलब जो आप बता रहे हो, मतलब बहुत, मैं कई लोगों से मिली हूँ कई दिनों में, मतलब मैंने काफ़ी इंटरव्यूज़ करे हैं, तो वो जो पॉजिटिविटी है वो आपके अंदर बहुत सही है, मतलब लेवल आपका बहुत सही है ऐसे, क्योंकि हम लोग बहुत व्यस्त रहते हैं अपनी ज़िंदगियों में ना, हमें नहीं पता होता कि हम क्या कर रहे हैं, जब हम बाद में सोचते हैं कि अरे यार टाइम बीत गया, टाइम बीत गया, तो वो जो आप जीने का जो आपका जो नज़रिया है, जो भी चीज़ें हैं, वो बहुत काबिल तारीफ़ है हमारे लिए। मैं आशा करती हूँ हमारे जो दर्शक हैं अगर आपको देखेंगे तो उनके अंदर वो पॉजिटिविटी आएगी और वो
आप इतनी पॉजिटिविटी लेके आती हो हर वक्त with your podcast, it's amazing. You keep doing what you are doing, you bring the positivity. हम जरिया हैं।
नहीं, मतलब वो तो कोशिश रहेगी हमारी, हमारे शो के ज़रिए हम लोगों से मिलवाते रहेंगे आपको। आप जो काम कर रही हैं मतलब उसको लेकर मैं चाहती हूँ लोगों को पता चले, जो लोग ज़्यादा अच्छा काम कर रहे हैं उनके बारे में लोगों को पता होना चाहिए, बिकॉज़ हर कोई इंसान अपने बारे में सोचता है ना, दूसरों के बारे में बहुत कम लोग होते हैं जो सोचते हैं। तो thank you so much ma'am हमारे शो में आने के लिए, हमारे साथ अपनी स्टोरी शेयर करने के लिए। तो आज हमारे साथ मौजूद थी पल्लवी मोहन जी, जो इस वक्त नोएडा में अपनी कंपनी चला रही है। उनके जो भी क्रिएशंस हैं वो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे हैं। ये एक साधारण सी लड़की थी जिन्होंने अपनी कंपनी शुरू की, अपना ब्रांड शुरू किया और इस वक्त जो भी उनका ब्रांड है वो हर जगह छाया हुआ है। तो उनका जो जज्बा है वो काबिल तारीफ़ है। तो ऐसे ही लोग और उनकी कहानी लेके हम आपके साथ बने रहेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए Uttar Pradesh Times. मैं Uttar Pradesh Times से ज्योति कार्की, धन्यवाद।